हलो स्टुडेंट्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूटूब चैनल पर जिसका नाम है शौरफ क्लासेज आज मैं JPSC के उद्देश से मद्यकालिन भारतिय इतियास से अकबर की राजपूत नीती अर्थार अकबर राजपूत पॉलसी इस विशय को लेकर उपस्तित्वा हूँ तो चलिए शुरू करते हैं अकबर की राजपूत नीती पूरवर्ती मुगलों की नीती से एकदम भिन्न थी उसने भारत में मुगल सामराज जी की दिड़ता एवं सुरक्षा हे तू राजपूतों को अपना मित्र बनाया उसे ऐसे मित्रों की तलाश थी जो उसे समर्थन और सहयोग दे सके राजपूत अपने शौरे एवं पराकरम के लिए विख्यात थे अक्बर ने अनुभव किया कि राजपूतों से शत्रता मुगलों के लिए घा तक हो सकती है लेकिन उनकी मित्रता मुगलों के लिए उप्योगी साबित होगी अता अक्बर ने राजपूतों के साथ जो व्यवहार किया वह उसकी विवेकपूर्ण, उदारतापूर्ण, एवं सहयोग की निती पर आधारित थी अक्बर ने अनुभव किया कि भारती ये बहु संख्यक जनता मुगलों को विदेशी और लुटेरा मानती थी भारतियों के मन में मुगलों के प्रती कोई सहनभूती नहीं थी मुगलों ने अफगानों को पराजित करके उनसे उनका राज्य छीना था अता अफगानी मुगलों के कटर शत्रू थे इसके अलावे मुगलों की सैना में विदेशी सैनिक थे तथा मुगलों को पूरी तरह उन पर निर्भर रहना पड़ता था इन परिस्थितियों में मुगलों को अस्तित्व कायम रखना मुश्किल था इसलिए उसने राजपूतों का सहयोग प्राप्त करने एवं मुगल राजवंश पर राश्ट्रियता की छाप लगाने के उदेश्य से राजपूतों के साथ मित्रवत नीती अपनाई अकबर की राजपूत नीती का उदेश्य राजपूतों को अपने अधीन लाना था इसके लिए उसने युद्ध और शांती की नीती का पालन किया सरप्रतम उसने राजपूतों से मित्रता के लिए हात बढ़ाया अनेक राजपूत शाषकों ने अकबर के साथ शांती पूर्ण संधी कर ली और उसकी अधीनता स्विकार कर ली कुछ राजपूत साषकों ने इसे अपना अपमान समझा और अकबर की अधीनता स्विकार करने से मना कर दिया इस पर अकबर ने युद्ध निती को अपनाया संधी और युद्ध निती के उपरांद अकबर अधीनता स्विकार कर लेने वाले राजपूतों को उनका संपूर्ण राज्य लौटा देता था तथा उन राज्यों का आंतरिक शाशन गवस्था उन्हें सौप दिया परन्तु उन राज्यों की वैदेशिक नीती का संचालन अकबर अपने हाथों में ले लेता था अकबर मुगल सामराज्य के विस्तार एवं शाशन संचालन हे तू राजपूत शाशकों के सहयोग के लिए सदा तत पर रहता था उपरोक्त नीतियों के अतरिक्त अकबर ने राजपूतों से वैवाहिक संबंद स्थापित किये इसी क्रम में अकबर ने भारमल की पुत्री से विवाह किया इसके पश्चाद अकबर ने भारमल के पुत्र भगवानदाश और पौत्र मान सिंग को मुगल दर्बार में उच्च स्थान दिया मुगल कालिंग इतिहास में या पहला अवसर था जब किसी गैर मुस्लिम को शाशन के इतने उच्च पदों पर नियुक्त किया गया कालांतर में अकबर ने बिकानेर, जैसलमेर, मारबाड, डुंगुरपूर के राजपूत साशकों के साथ भी वैवाहिक संबंद स्थापित किये अकबर ने राजपूतों के साथ वैवाहिक संबंद को संधी का एक आवश्यक अंग बना दिया इसके साथ साथ उसने सभी राजपूत कन्याओं को पूरी मर्यादा और सम्मान के साथ अपने धर्म के पालन की स्वतंतरता देकर अपने महल में स्थान दिया अपनी धार्मिक उदारता के द्वारा अकबर ने राजपूतों का हिर्दय जीतने का प्रेत्न किया अक्बर ने धार्मिक भेदभाव मिटाकर समस्त भारतियों को राष्ट्रिय सूत्र में बांधने का प्रयत्न किया उसने 1563 में तिर्थियात्रा कर, 1564 में जजिया कर समाप्त कर दिया हिंदूओं को अपने धार्मिक अनुस्ठानों को मानने एवं पूजा करने की छूट दी गई इसके कारण अक्बर को वित्यहानी उठानी पड़ी तथा धर्मान्द मुसल्मानों के कोप का भाजन बनना पड़ा किन्तू वा धार्मिक उदार्ता हेतू द्रसंकल पित्था अक्बर की राजपूत नीती का प्रभाव अत्यंत महतुपूर्ण चीरस्थाई एवं दूरगामी साबित हुई वह मुगल एवं राजपूत दोनों के लिए लावदायक सिद्ध हुआ अक्बर ने राजपूतों को मुगल प्रशाशन में उचे पद बड़ी जागीरे और दरबार में उचित सम्मान दिया वह अब मुगल सामराज्य के प्रबल समर्थक बन गए इसके विस्तार एवं सुरक्षा में राजपूतों ने अपना पूर्ण सहियो दिया इस प्रकार हमने देखा अक्बर की राजपूत नी थी तो आज के लिए बस इतना ही धन्यवाद